हेलो एवरीवन, लास्ट क्लास में हमने चैप्टर नंबर सेकंड से रिलेटेड इंट्रोडक्शन वीडियो कंप्लीट किया था, जहाँ पर हमने पॉलिनोमियल के बारे में सीखा था। आज की क्लास में हम करने वाले हैं exercise 2.1। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। काफ़ी छोटा सा एक्सरसाइज है और समझते हैं इसमें क्या करना है हमें। क्वेश्चन कुछ इस तरीके से था, graph of the y equal to p x. यहाँ पर मैं पी एक्स कोई इक्वेशन है जो कि एक्स की फॉर्म में पॉलिनोमियल है, उसका हमें ग्राफ गिवन है। ग्राफ कुछ इस फॉर्म में गिवन है, छः फॉर्म दिए हैं यहाँ पर ग्राफ्स की। For some polynomial p x find the number of zero in each case. ये अलग अलग पॉलिनोमियल्स हैं जो कि पी एक्स की फॉर्म में है। हमें इन पॉलिनोमियल्स को देख के ये बताना है कि इसमें कितने नंबर ऑफ जीरोज होंगे। हमें ये आंसर केवल इन ग्राफ्स को देख के बताना है। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अगर वैल्यू आपका जो पॉलिनोमियल है वो एक्स की फॉर्म में है तो आप ये चेक करेंगे कि उस पॉलिनोमियल के ग्राफ ने एक्स एक्सिस को कितने पॉइंट्स पर कट किया है। जैसे अभी देख पा रहे हैं, इस ग्राफ ने एक्स एक्सिस को मीन्स इस एक्स एक्सिस को कहीं पर भी कट नहीं किया है। तो इसका मतलब ये है कि पहले वाले ग्राफ का नंबर ऑफ जीरो होंगे zero, means there are no zero. इस वाले ग्राफ को अगर देखते हैं आप तो इसमें देखिए इस ग्राफ ने एक्स एक्सिस को केवल एक पॉइंट पर कट किया है। इसका मतलब ये है कि इस वाले ग्राफ के लिए नंबर ऑफ जीरोज होंगे वन। आप देख सकते हैं इसी तरीके से इस वाले ग्राफ ने इस ग्राफ में एक्स एक्सिस को एक, दो और तीन, तीन पॉइंट्स पर कट किया है, सो नंबर ऑफ जीरो होंगे थ्री। सिमिलरली हम कह सकते हैं नेक्स्ट वाले केस में फोर्थ पार्ट में इस वाले ग्राफ ने इस एक्स एक्सिस को दो पॉइंट्स पर कट किया है। इसका मतलब इस वाले ग्राफ में इस पॉलिनोमियल के लिए दो जीरोज होंगे। सिमिलरली अगर मैं बात करूं इस ग्राफ की तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे one two three four means चार पॉइंट्स पे इस ग्राफ ने एक्स एक्सिस को कट किया है। इसका मतलब अगर इस कोई पॉलिनोमियल पी एक्स है तो उसके चार जीरोज होंगे इस केस में। सेम यहाँ पर आप देख पाएंगे वन जीरो, यहाँ पर टू जीरो, बिकॉज यहाँ पर देखिए जो ये ग्राफ है ये यहाँ से वापस आके रिफ्लेक्ट हो जाता है, इसने कट नहीं किया है, तो यहाँ पर एक ही जीरो होगा, वन टू थ्री। तो यहाँ पर देखिए इसने इस ग्राफ को एक्स एक्सिस को ग्राफ ने तीन पॉइंट्स पर टच किया है, तो इसका मतलब नंबर ऑफ जीरो होंगे थ्री। सो ये था exercise 2.1 का वीडियो। सो नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे exercise 2.2। Thank you.